लोकसभा 2024 का चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहा है, विपक्ष एकजुट होकर मोदी सरकार को घेरने में लगा हुआ है।
अभी आप बच्चों को तो बहुत आसान।
2024 में गठबंधन की सरकार बने, इसको लेकर कार्य हो रहे हैं, मगर ऐसा होता दिखाई नहीं दे रहा, क्योंकि विपक्ष में भी फूट देखने को मिल रही है। योग गुरु बाबा रामदेव ने विपक्ष पर वार करते हुए कहा कि पूरा विपक्ष एकजुट नहीं हो सकता, विपक्ष सिर्फ ख्वाब देख रहा है, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जैसा उनके पास कोई चेहरा नहीं है।
आजकल 2024 को लेकर के कि पूरा विपक्ष कभी भी एकजुट नहीं हो सकता, जो ख्वाब देख रहे हैं कि हमारी सौ के करीब सीट बढ़ जाएंगी, तो विपक्ष एकजुट हो ही नहीं सकता, क्योंकि उनके अपने राजनीतिक स्वार्थ, उनकी जो पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज और एक अलग प्रकार का सबके अंदर विद्वेष है, उनकी एकता असंभव है। और दूसरी बात, मोदी जी जैसा कोई चेहरा उनके पास में नहीं है। तीसरी बात, पूरे देश में सनातन का गौरव इस तरह से बढ़ा हुआ है कि सारे देश ने ये स्वीकार कर लिया है, जो सनातन के समर्थक हैं उन्हीं के हाथों में देश की सत्ता देंगे।